जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अल्फा शेरा और एक बार फिर से आप सभी का वेलकम करता हूं आपके अपने ही चैनल पर। दोस्तों, आज इस वीडियो में आपसे बात करूंगा भारतीय सेना के अंदर rt jco bharti 2023-24 के बारे में। साथियों, rt jco bharti जिसका क्या है फाइनल हो चुका है, ज्वाइनिंग आपकी स्टार्ट हो चुकी है और इसी बीच दोस्तों एक जो बहुत ही गंभीर जो मामला है उस वो निकल के सामने आया है और उसी के बारे में मैं आज आपसे बात करूंगा। आपको पता है rt jco वाले लगभग लास्ट ईयर के काफ़ी जो बच्चे हैं वो साथ में जुड़े हुए थे, ठीक है। उन्हीं के बीच में दोस्तों एक उम्मीदवार है जो कि महाराष्ट्र जेडआरओ के थे और उनका जो ज्ञान था, जो उनकी नॉलेज थी वो बेस्ट थी, क्योंकि वो rt jco मौलवी के कैंडिडेट थे और उनको सभी चीज़ों का दोस्तों बहुत ही क्वालिफाइड इसको कहते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्वालिफाइड वो कैंडिडेट थे, लेकिन उनको इंटरव्यू में नहीं बुलाया गया था। तो जब इंटरव्यू में उनको नहीं बुलाया गया तो मैं उनको कहा था कि आपने आरटीआई लगानी है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा क्वालिफाइड थे और उनको पता है कि मुझे पता था कि ये बंदा यार कैसे इसको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दिक्कत थी और जब उन्होंने आरटीआई लगाई, पहली जब उन्होंने आरटीआई लगाई तो उसको तो पहले क्या है डिस्पोज कर दिया गया। पहले जो उन्होंने आरटीआई लगाई तो उसको दोस्तों क्या है भारतीय सेना के द्वारा डिस्पोज कर दिया गया, कोई भी उनको जानकारी नहीं दी गई। फिर उन्होंने क्या है दूसरी आरटीआई लगाई दोस्तों, जिसका जो जवाब आया है ना, उसको जब आप सुनेंगे, जो उसका रिजल्ट है, तो दोस्तों उसमें सुन के मुझे भी बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि यार भारतीय सेना अपने अंदर एक बदलाव कर रही है, लेकिन ऐसा कौन सा बदलाव है जिसमें एक क्वालिफाइड जो बंदा है उसको वहाँ पे नहीं बुलाया गया। और उसके रिटर्न के अंदर आप उनके नंबर सुनेंगे रिटर्न के अंदर तो आप चौंक जाएंगे। जो आपका सेकंड पेपर था उस बंदे के दोस्तों 90 प्लस नंबर हैं। अब देख लीजिए 90 प्लस नंबर है और उनको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया। कितना इसके अंदर भेदभाव या फिर गलती या फिर चूक, ऐसी गलती दोस्तों कहाँ पे हुई, क्यों हुई, किसके द्वारा हुई, ठीक है। अगर इतना क्वालिफाइड बंदा जिसके 90 प्लस नंबर हैं और उसको इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया तो फिर दोस्तों किसको बुलाया गया इंटरव्यू के लिए और क्यों नहीं बुलाया गया? अगर नहीं बुलाया गया तो उस बंदे को क्या, उसका रीज़न क्या था, कहाँ पे ये गड़बड़ी हुई है, कहाँ पे ये गलती हुई है। तो दोस्तों अभी क्या है कुछ दिनों बाद उनको दोबारा वहाँ पे जेडआरओ में बुलाया गया है और उसके बाद देखेंगे कि आगे इसका प्रोसेस क्या होता है। लेकिन दोस्तों जो कि भारतीय सेना है, हम जब भारतीय सेना के अंदर भर्ती की तैयारी कर रहे होते हैं या फिर कोई भी हमसे पूछता है तो हम ये कहते हैं कि जो भारतीय सेना की भर्ती नीति है ना, भर्ती पॉलिसी है, वो बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरी है। लेकिन ऐसा दोस्तों जब केस निकल के आता है तो कहीं ना कहीं हमको भी दुख होता है और जो हम एक विश्वास indian army पे करते हैं वो कहीं ना कहीं ढीला पड़ता हुआ दिखाई देता है। जितने भी युवा तैयारी कर रहे हैं उनके साथ ये गलत हुआ है, ठीक है। तो अगर किसी भी उम्मीदवार को लगता है कि आपके 80 प्लस नंबर हैं, इतने अच्छे नंबर थे और आपको rt उसके सॉरी इंटरव्यू के लिए नहीं बुलाया गया। दोस्तों आप भी आरटीआई लगा सकते हैं, मैं पहले ही आप लोगों को बताया था, लेकिन जो नंबर है वो आपके 80 प्लस होने चाहिए। फुल आपको विश्वास होना चाहिए, फुल आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, जैसा कि इस उम्मीदवार को था कि सर मेरे 90 प्लस नंबर हैं। वो तो जब रिजल्ट आउट हुआ था जिस दिन इंटरव्यू के लिए, मैं उसी दिन कह दिया था उनको कि यार आपको क्यों नहीं बुलाया गया, आप तो बहुत क्वालिफाइड हैं, आपको तो बुलाया जाना चाहिए था, क्योंकि क्या है उनको सभी धर्म के अंदर क्या है बहुत ही अच्छी उनकी पकड़ है, ठीक है। तो उन्होंने जब आरटीआई डाली, पहले आरटीआई उनको निरस्त कर दिया गया, जब दूसरी उन्होंने पॉइंट टू पॉइंट बना के डाला गया। आरटीआई डालने का भी एक तरीका होता है, आपको लिखना आना चाहिए कि जब वहाँ पे आप उसको पढ़े तो उसको लगे कि यार ये उम्मीदवार जो है, ये जो कैंडिडेट है, ये सही बात कह रहा है, तो उसका आपको जवाब दिया जाएगा। डिस्पोज एक बार डिस्पोज की गई, दोबारा जब उन्होंने डाला तब उनको रिजल्ट बताया गया, उनके 92 उनके नंबर हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो आगे की कार्रवाई है वो अभी आने वाले समय में आपको वीडियो के माध्यम से बता दूंगा कि क्या उनके साथ हुआ है, क्या अभी उनको बुलाया गया है दो तीन दिन के अंदर। उसके बाद जो आगे की प्रोसेस है वो आपको वीडियो के माध्यम से बता दी जाएगी। लेकिन दोस्तों ये जो कार्रवाई है भारतीय सेना के अंदर जो ये कार्रवाई हुई है ये बहुत ही ज़्यादा गलत है और कहीं ना कहीं इसमें गलती हुई है। किसकी गलती है दोस्तों, उसका कारण उनको बताना चाहिए कि इस गलती के कारण दोस्तों आपको नहीं बुलाया गया, कंप्यूटर की गलती थी, किसी आदमी की गलती थी और क्यों ऐसी गलती की गई है, ठीक है। तो ऐसा भारतीय सेना की जो भर्ती है उसके अंदर नहीं होना चाहिए। आपका क्या विचार है कमेंट बॉक्स में आपने ज़रूर से कमेंट करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो और बने रहे चैनल के साथ भारतीय सेनाओं और सीएपीएफ से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी के लिए चैनल को शेयर, लाइक और सब्सक्राइब करना भूलें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।